हलो दोस्तों, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, टैक्स एन अकाउंट्स में आपका स्वागत है आज मैं आप लोगों के साथ एक जानकारी शेयर करने जा रहा हूँ कि आप यहाँ दे सकते हैं, निव रिलीज एक आया हुआ है यह 23 साथ 2019 का है, CBDT extends the due date for filing income tax return from 31st July 2019 to 31st August 2019 अब यहाँ पे यहाँ पर प्रस रिलीज आया हुआ है, इसको क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं, यह देख सकते हैं कि प्रस रिलीज आ गया है यह आपका नंबर जो है रिलीज का, यह 225-157-2019 ITA 3rd 2nd, Government of India, Ministry of Finance, Department of Revenue, Central Board of Direct Taxes, North Block ITA 2nd Division, New Delhi, 23rd of July 2019 order under section 119 of income tax act 1961, तो यहाँ पर क्या बताया गया है इसमें कि the due date for filing income tax returns for assessment year 2019-20 is 31st July 2019 for certain categories, कुछ निस्चित category है उन्ही के लिए यह बढ़ाया गया है, सभी के लिए नहीं है, certain categories of taxpayers. It has been reported that some of the taxpayers are facing difficulties in filing their income tax return due to various reasons, So, some people are feeling difficulties in the return file, feeling of difficulty, including the extension of due date for issue of form 16 for the assessment year 2019 and 2020. तो region क्या था कि जो form 16 इसू करने थे, उस form 16 अभी तक upload नहीं हो रहे थे, काफी लोगों के इस कारण से भी दिक्कत हो रही थी, बहुत लोगों ने तो अपना income tax return file भी कर दिया है और अब जाके form 16 आ रहा है, तो उसमें क्या है कि जो दिक्कत यह आ रही है, कि जो tax liability है उसमें difference आ रहा है form 16 और जो पहले उन्होंने file कर दिया है, अब उनको क्या करना पड़ेगा, revise return करना पड़ेगा, Second, उन्होंने क्या बताया है, इन्होंने क्या किया कि 31 अगस तक के यह आप देख सकते हैं, 31 अगस तक के इन्होंने change कर दिया है, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने क्या किया है, जितने भी individual के return file होते हैं, जितने आडिटेड हैं, वह तो आप लोग जानते हैं ही है, 31 October होती है last date, लेकिन यहां पर क्या है, वैसे तो 30 September होती है, लेकिन हर साल 31 अगस उसको कर ही दिया जाता है, जैसे पिछले साल भी इंडिविजुल्स का 31 अगस कर दिया गया था, थोड़ा बहुत date बढ़ा देते हैं, जिससे की थोड़ा return भी फाइल हो जाएं, तो government उनको छूर दे देती है, तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं, कि यह यहां पर सो हो रहा है, 31 अगस तक के आपका data complete कर दिया, तो दोस्तों अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो, तो हमारे चैनल Tax & Accounts को लाइक के और सब्सक्राइब जरूर करें, और इसको किसी अपने जो लोग income tax rent फाइल करते हों, उमको इस knowledge के लिए शेयर जरूर करें, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर due date बढ़ा दी गई है, Thank you for the watching video.